Hello friends, welcome to my channel. आज हम लेडीज़ पैंट की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने सवा दो मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की विड्थ है फोर्टी फोर इंच। तो सबसे पहले हम फ्रंट का पार्ट कट करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को डबल में रखा है, इसको ओपन साइड से ही रखना है। अभी यहाँ पर हम दो इंच पे मार्क करेंगे इलास्टिक के लिए। अब यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। उसके बाद हमें पैंट की लेंथ लेनी है। तो पैंट की रेडी लेंथ है थर्टी सिक्स इंच और उसमें हम दो इंच फोल्डिंग के लिए लेंगे तो थर्टी एट इंच पर हम निशान लगा लेंगे। उसके बाद यहाँ पर भी हमें स्ट्रेट लाइन ड्रा करनी है। अभी यहाँ पर हमें कमर का मेजरमेंट लेना है। तो कमर के लिए हमें हिप का fourth part plus two inch margin लेना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch plus two inch margin लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो यहाँ पर कमर आ गया इलेवन इंच का। अभी यहीं से हम आसन लेंगे तो आसन के लिए भी हिप का fourth part plus two inch margin लेना है। तो यहाँ पर हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch plus two inch margin लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो आसन भी लेंगे हम इलेवन इंच का। फॉर्मूला सभी साइज़ के लिए सेम रहेगा। अभी यहाँ से हम दो इंच पे मार्क करेंगे और आसन की गोलाई का शेप देंगे। अभी हम बॉटम लेंगे तो बॉटम के लिए हमें इसका सेंटर निकालना है। तो इसका सेंटर आ रहा है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। तो यहाँ पर हम सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगा लेंगे और नीचे की तरफ भी हम सेम निशान लगा लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच का। तो ये इसका सेंटर हो गया। अभी यहाँ पर हम बॉटम लेंगे तो बॉटम है सेवन इंच। तो यहाँ पर हम साढ़े तीन इंच इस तरफ ले लेंगे, थ्री पॉइंट फाइव इंच और थ्री पॉइंट फाइव इंच इस तरह से लेंगे। तो बॉटम हो गया सेवन इंच का। अभी नीचे भी मार्क कर लेंगे। अभी हम इसको यहाँ पर जोड़ेंगे और इसको इसके सामने निशान लगा लेंगे और यहाँ पर जोड़ देंगे। तो फ्रंट पार्ट की मार्किंग हो गई है। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे।
तो इस तरह से हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग कर ली है। ये दो पीस है फ्रंट पार्ट के। अब ये बैक पार्ट की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को डबल में रखा है, ओपन साइड में ही रखना है। और अभी फ्रंट पार्ट को हम इसके ऊपर रख लेंगे। ऊपर से दो इंच का फैब्रिक छोड़ना है, उसके बाद ही फ्रंट पार्ट को रखना है। अभी यहाँ पर हमें बैक पार्ट में चेंजेस करने हैं। बैक पार्ट को हमें बड़ा रखना है, इससे पैंट कंफर्टेबल रहता है और उठने बैठने में भी कोई परेशानी नहीं होती। तो ये वाली जो साइड है इसको हम ऐसे ही मार्क कर लेंगे, इसमें हमें कोई चेंज नहीं करना है। बॉटम को भी ऐसे ही मार्क कर लेंगे। और उसके बाद ये जो आसन वाली साइड है यहाँ से हम दो इंच बढ़ाएंगे बैक के लिए और ऊपर की तरफ पूरा दो दो इंच बढ़ाते हुए जाएंगे। अब यहाँ पर हमें स्ट्रेट लाइन ड्रा करनी है और उसके बाद बैक के आसन की गोलाई का शेप देना है इस तरह से। अभी यहाँ से हमारा ये इतना ही रहेगा, यहाँ से नहीं बढ़ाना है इसको, सिर्फ आसन वाली साइड से ऊपर की तरफ बढ़ाना है। तो इसको हम तिरछा जोड़ देंगे। अभी बॉटम में हमें डेढ़ इंच बढ़ाना है साइड में, नीचे की तरफ डेढ़ इंच बढ़ाएंगे साइड में और इसको हम यहाँ पर जोड़ देंगे। तो बैक पार्ट की मार्किंग हो गई है, अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से बैक पार्ट की भी कटिंग हो गई है। तो ये बैक के दो पीस है। अभी दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद हमें आसन में सिलाई लगानी है। तो हमने आसन में सिलाई लगा दी है। अभी इसको ओपन करके रखेंगे। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ ही रखनी है।
उसके बाद हमें सबसे पहले आसन में सिलाई लगा देनी है। तो हमने आसन में सिलाई लगा दी है। अभी हमें इसके बॉटम को डबल फोल्ड करना है। तो ये जो दो इंच का हमने छोड़ा था, इसी को हम इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे। एक छोटा सा फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद इतना फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से हमने दोनों साइड के बॉटम को फोल्ड कर दिया है। अभी हमें साइड्स को फोल्ड करना है, तो नीचे से हमें स्लिट रखना है। तो यहाँ पर फ्रंट का पार्ट छोटा है और बैक का पार्ट बड़ा है, तो हमें इन दोनों की किनारियों को इस तरह से मिला लेना है। और उसके बाद हम नीचे से दो इंच पे मार्क करेंगे। दो इंच तक हम स्लिट रखेंगे। उसके बाद यहाँ से इसको स्टिच करेंगे। नीचे से स्लिट रखना है। सेम इसी तरह से दूसरे साइड में भी हमें दोनों की किनारियों को इस तरह से मिला लेना है। और यहाँ पर भी हम दो इंच पे मार्क करेंगे। दो इंच को छोड़ना है, उसके बाद यहाँ पे स्टिच करना है। तो इस तरह से हमने साइड्स को स्टिच कर लिया है और नीचे से स्लिट रखा है। अभी यहाँ पर हम इसको इस तरह से डबल फोल्ड करके स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर हमें हैंड स्टिच करना है जिससे कि फिनिशिंग अच्छी आएगी। जिस तरह से कुर्ती में चाक बनाते हैं साइड में, उसी तरह से इसको स्टिच कर लेंगे हैंड स्टिच। अभी बेल्ट को रेडी करेंगे। तो बेल्ट के लिए जो हमने दो इंच छोड़ा था, इसी को हमें इस तरह से फोल्ड करना है और पूरे राउंड में स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको इसको स्टिच करके दिखा देती हूँ। तो हम फ्रंट साइड से शुरू करेंगे। अभी यहाँ पर हम बैक साइड में आ गए हैं, तो यहाँ पर हमें एकदम हल्के हाथों से फैब्रिक को फोल्ड करना है। ये देखिए, इस तरह से एकदम हल्के हाथों से फोल्ड कर देंगे तो ये इजीली फोल्ड हो जाता है। बिल्कुल भी इसको खींचना नहीं है। तो इस तरह से हमने इसको फोल्ड कर लिया है। यहाँ पे थोड़ा सा ओपन रखा है इलास्टिक डालने के लिए। तो इस तरह से देखिए बेल्ट को फोल्ड कर दिया है। अभी ये हमने इलास्टिक लिया है और इलास्टिक की जो लेंथ है वो हमने 27 इंच की ली है। अभी एक सेफ्टी पिन लेंगे और यहाँ पर लगाएंगे और इलास्टिक को इसके अंदर पास करेंगे। एक साइड से इलास्टिक को डालना है और दूसरी साइड से बाहर निकाल लेना है। तो इस तरह से हमने इलास्टिक डाल दिया है। अभी इसको ओवरलैप करके स्टिच करेंगे। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी इसको अंदर करेंगे और ये जो ओपन है इसको हमें स्टिच करना है।
तो इस तरह से हमने स्टिच कर लिया है। अभी इसको खींचते हुए पूरे राउंड में हमें सिलाई लगानी है, जिससे कि इलास्टिक पलटेगा नहीं। अभी बॉटम में जो हमने स्लिट रखा है, यहाँ पर हमने बटन स्टिच कर लिए हैं। तो इस तरह से ये हमारा पैंट रेडी हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.